Maths के क्वेश्चन सीरीज़ में आज हम आपके लिए भिन्न से रिलेटेड सवाल लेकर आए हैं। तो इसमें हम कोई भी दो भिन्न लेते हैं, उनके बीच में जोड़ घटाव करके देखते हैं। तो हम पहले अपने मन से कोई भी भिन्न ले लेते हैं। एक बटा दो धन एक बटा दो, सिंपल सी भिन्न है। सबसे पहले एक बटा दो ही आता है। तो जब हर में एक जैसी संख्याएँ होती हैं तो एक बार लिखा लिखते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा दो, और ऊपर की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं तो एक धन एक बराबर आया यहाँ पे दो बटा दो, दोनों आपस में क्रॉस हो जाएंगे तो यहाँ दो एकम दो, दो एकम दो बराबर एक बटा एक, जिसको हम क्या लिख सकते हैं एक। तो हमारा उत्तर आया एक। इस तरीके के सवाल मैं पहले भी डाल चुकी हूँ, लेकिन और भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं बच्चों को भिन्न के सवालों को जोड़ और घटाव करने में, तो उसके लिए आज फिर से भिन्न के सवाल हम लेकर आए हैं। अब एक सवाल हम जो अक्सर text book में रहता है तो वो वाला ले ले रही हूँ मैं। दो ऋण तीन बटे पाँच, ठीक है। यहाँ पे इसको भी हमें भिन्न के रूप में बनाना पड़ेगा, तो इसके बटे में हम एक लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ के हर में हो गया एक, यहाँ के हर में हो गया पाँच, तो पाँच और एक का हम लघुत्तम लेते हैं। लघुत्तम समापवर्तक को छोटे में ला सा लिखते हैं, इसका लघुत्तम समापवर्तक हुआ पाँच। अब यहाँ पे क्या होगा, एक में किस चीज़ का गुणा करें कि पाँच बन जाए, तो यहाँ पे पाँच का गुणा करना पड़ेगा। तो अगर यदि नीचे पाँच का गुणा किया है तो ऊपर भी पाँच का गुणा करना पड़ेगा। ऋण पाँच में काय का गुणा करें कि पाँच आ जाए तो एक का, तो तीन गुणित एक, ठीक है। तो पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, ऋण तीन एकम तीन, पाँच एकम पाँच। अब हर एक समान हो गए तो यहाँ पे हम पाँच एक बार लिख लेंगे। दस ऋण तीन बराबर सात बटे पाँच, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। और एक और सवाल लेते हैं हम। देखिए एक और सवाल हमने लिया है, तीन बटे पाँच धन दो बटे सात, ठीक है। तो यहाँ पे हर में पाँच और सात है, तो पाँच और सात का हम लघुत्तम लेंगे। दोनों अलग अलग संख्याएं हैं, किसी भी एक पहाड़े में नहीं आती हैं। तो यहाँ पे आया है पाँच और सात, तो पाँच का पाँच को पहले पाँच से भाग करा, पाँच एकम पाँच, सात हमने ऐसा ही उतारा, फिर सात का करा, सात एकम सात, तो पाँच गुणित सात बराबर पैंतीस, ठीक है। तो लघुत्तम आया हमारा पैंतीस। अब ये वाली संख्या में पाँच है हमारा हर में, तो पैंतीस बनाने के लिए हमें इसमें सात का गुणा करना पड़ेगा। नीचे सात का गुणा करा है तो ऊपर भी सात का गुणा करना पड़ेगा। धन यहाँ के हर में सात है तो सात में पाँच का गुणा करना पड़ेगा तो पैंतीस और दो गुणित पाँच, ठीक है? तो सात तिया इक्कीस बटे पैंतीस धन पाँच दूनी दस बटे पैंतीस, हर एक जैसे हो गए। पैंतीस हमने एक बार लिखा, ऊपर कोई परिवर्तन नहीं, इक्कीस धन दस बराबर हुआ हमारा इकतीस बटे पैंतीस, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। अब इससे रिलेटेड मैं और भी सवाल आपको दे रही हूँ होमवर्क के तौर पर, प्लीज़ इसको करिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि ये आपको आए या नहीं आए। देखिए हमने एक सवाल हमने लिया है, चार धन सात बटे आठ, दूसरा लिया है हमने नौ बटे ग्यारह ऋण चार बटे पंद्रह, तीसरा सवाल हमने लिया है सात बटे दस धन दो बटे पाँच धन तीन बटे दो। यहाँ पे तीन संख्या है तो तीनों का लघुत्तम आके हर में एक जैसी संख्या हमें बनाना है। चौथा सवाल है हमारा दो सही दो बटा सॉरी दो सही दो बटा तीन धन तीन सही एक बटा दो। यहाँ पे पहले हम सही बटे तोड़ेंगे, फिर हर एक करेंगे, फिर इनको जोड़ेंगे। और पांचवा सवाल है हमारा आठ सही एक बटा दो ऋण तीन सही पाँच बटा आठ। ये पांच सवाल हमने आपको होमवर्क में दिए हैं, इसको करिएगा वीडियो देखकर, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और इस तरह के सवालों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.